Hello guys, welcome to another video of stock market. Friends, Utkarsh small finance bank की ओर से जून क्वार्टर के फाइनेंशियल रिजल्ट पेश हो चुका है। आज के इस वीडियो में कवर करेंगे unaudited standalone financial result out हो चुका है जून क्वार्टर का, आज के इस वीडियो में कवर करेंगे। चलिए फ्रेंड्स वीडियो स्टार्ट करते हैं। नंबर लैक्स में दिए गए हैं। इनकम की बात की जाए तो इस बार का इनकम है 1070.5 करोड़ का, मार्च 24 में 1016 करोड़ का और जून 23 में 1812 करोड़ का इनकम है। Quarter on quarter, year on year दोनों की इनकम इंक्रीज करती हुई देखने को मिल रही है। एक्सपेंस 759 करोड़ का, मार्च 24 में 734 करोड़ का और जून 23 में 591 करोड़ का एक्सपेंस हुआ था। एक्सपेंसेस भी quarter on quarter, year on year में इंक्रीज किया, लेकिन ऑपरेटिंग प्रॉफिट कंपनी का 311 करोड़ का बिफोर प्रोविजन है। मार्च 24 में 282 करोड़ का और जून 23 में 221 करोड़ का ऑपरेटिंग प्रॉफिट है। Quarter on quarter, year on year में नो डाउट इंक्रीज किया, बट कंपनी को प्रोविजन 125 करोड़ का पे करना पड़ा। मार्च 24 में 73.8 करोड़ का और जून 23 में 76.6 करोड़ का प्रोविजन पे करना पड़ा, क्योंकि प्रोविजन इसमें बहुत ज़्यादा पे करना पड़ा है क्वार्टर ऑन क्वार्टर में, जिसके कारण प्रॉफिट में तो डाउन देखने को मिला है, लेकिन ईयर ऑन ईयर की भी प्रोविजन बहुत ज़्यादा पे करना पड़ा है। और उसके बाद ऑपरेटिंग प्रॉफिट बिफोर टैक्स 186 करोड़ का, मार्च 24 में 208.3 करोड़ का और जून 23 में 143.5 करोड़ सॉरी 144.5 करोड़ का प्रॉफिट है। क्वार्टर ऑन क्वार्टर में डाउन है, ईयर ऑन ईयर में इंक्रीज किया है। नेट प्रॉफिट कंपनी का यहाँ पे टैक्सेस अगर देखिएगा तो 48.8 करोड़ का पे करना पड़ा है, जिसके बाद नेट प्रॉफिट है 137.3 करोड़ का, मार्च 24 में 159.6 करोड़ का और जून 23 में 107.4 करोड़ का प्रॉफिट है। क्वार्टर ऑन क्वार्टर में डाउन है, ईयर ऑन ईयर में इंक्रीज किया है। ईपीएस 1.24 रुपीज़ का, क्वार्टर ऑन क्वार्टर में डाउन है, ईयर ऑन ईयर में इंक्रीज किया है। ग्रॉस एनपीए परसेंटेज है कंपनी का 2.78% का, नेट एनपीए 0.26% का। यहाँ पे अगर देखा जाएगा तो ग्रॉस एनपीए और नेट एनपीए दोनों इंक्रीज किया है क्वार्टर ऑन क्वार्टर, जिसकी वजह से कंपनी को प्रोविजन बहुत ज़्यादा इस बार चार्ज किया है। और नेट एनपीए जो है यहाँ पे ईयर ऑन ईयर की जो एनपीए है ये रिड्यूस करता हुआ देखने को मिला, मतलब इस कंपनी का जो एनपीए है बहुत ही अच्छी देखने को मिल रही है। यहाँ पे एनपीए मतलब कि रिड्यूस करता हुआ देखने को मिला है। और अगर हम बात करें गाइस कंपनी का सेगमेंट वाइज रेवेन्यू, तो कंपनी का जो इनकम है यहाँ पे अगर देखा जाए तो यहाँ पे जो जनरेट किया है रिटेल, होलसेल और ट्रेजरी, इन तीनों से रेवेन्यू जनरेट कर रहा है। Quarter on quarter, year on year दोनों की रेवेन्यू में नो डाउट इंक्रीज किया है, बट कंपनी प्रोविजन बहुत ज़्यादा पे करने के कारण कंपनी को जो है सो मेनली लॉस प्रॉफिट में फॉल हुआ क्वार्टर ऑन क्वार्टर का। तो गाइस अगर हम इसके शेयर की बात करें, 50.02 रुपीज़ पे कल के दिन शेयर क्लोज हुआ था, 1% का लॉसेस था, मतलब 0.95% का लॉस था। 5 डे में 0.42% का लॉसेस है, 1 मंथ में 0.68% का लॉस है और कंपनी 6 मंथ में 16.7% का लॉसेस है।
और अगर हम देखेंगे तो कंपनी जो है वन ईयर में अगर देखा जाए तो कंपनी जो है अराउंड वन ईयर में ट्वेंटी थर्ड ट्वेंटी फर्स्ट जुलाई को कंपनी स्टॉक एक्सचेंज में लिस्टेड हुआ था और तब से कंपनी जो प्राइस बैंड था उसी प्राइस बैंड में कंपनी के शेयर आ चुके हैं वापस से और 4.21 परसेंट का लिस्टेड प्रॉफिट देखने को मिल रही है। मतलब इसको कंपनी परफॉर्मेंस उतना अच्छा परफॉर्म नहीं किया, लेकिन क्वार्टर ऑन क्वार्टर की प्रॉफिट जो है ना ये थोड़ा सा डाउन हुआ है, प्रोविजन बहुत ज़्यादा पे करने के कारण एनपीए इंक्रीज किया, ये थोड़ा सा एक इंपैक्ट पड़ सकता है कंपनी के शेयर को, बहुत थोड़ा बहुत इंपैक्ट पड़ सकता है। अगर आप इसके शेयर में Investment करना चाहते हैं तो आप Investment कर सकते हैं, अगर आप इसमें एवरेज करना चाहते हैं एवरेज भी कर सकते हैं। तो हम लोग जो है वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं। अगर कोई डाउट हो कमेंट बॉक्स में पूछे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, टिल then bye.